Hello DOSTO, आज मैं आपको इस वीडियो में झारखंड polytechnic entrance exam के फुल syllabus के बारे में डिस्कस करूंगा। इस exam में कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं, किस सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं, कितने मार्क्स के पूछे जाते हैं, Total marks कितने होते हैं, टोटल समय हमें कितने मिलते हैं इसे पूरा करने के लिए, टोटल क्वेश्चन कितने होते हैं, ये सब चीज़ आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। और नेगेटिव मार्किंग होता है या नहीं होता है, ये सारा कुछ आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। आप बस वीडियो को एंड तक देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपको करना क्या है, नीचे दिए गए लाइक बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक करना है, जैसा कि मैं कर रहा हूँ। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करना है चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। There are only three subjects. जी हाँ दोस्तों, इस exam में सिर्फ और सिर्फ तीन ही सब्जेक्ट से प्रश्न पूछे जाते हैं। वो है पहला मैथ्स, दूसरा फिजिक्स और तीसरा केमिस्ट्री। इन्हीं तीन सब्जेक्ट से ही पूछे जाते हैं। अब बचा क्लास, तो कौन से क्लास से पूछे जाते हैं? तो 80% क्लास 10 से पूछे जाते हैं, बाकी 20% आगे या पीछे से दे सकता है। अगर आप 10 क्लास को एकदम अच्छी तरह से पढ़े होंगे तो फिर ये इस exam के लिए आपको टेंशन लेने का ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। यही तीन सब्जेक्ट से क्वेश्चन आते हैं और बहुत ही इजी क्वेश्चन है। आपको मैं पिछले ईयर का क्वेश्चन भी सॉल्व करके दिखाऊंगा इस यूट्यूब चैनल पर। आप बस हमारे चैनल के साथ बने रहें। तो अब देखते हैं इन तीनों सब्जेक्ट से कितने मार्क्स के पूछे जाते हैं और टोटल कितना समय मिलता है हमें। तो पहला है मैथ्स। मैथ्स से 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं 50 मार्क्स के। दूसरा फिजिक्स, इसमें भी 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं 50 मार्क्स के। तीसरा केमिस्ट्री, इसमें भी 50 क्वेश्चन होते हैं 50 मार्क्स के। तो यहाँ पे टोटल क्वेश्चन हो जाता है 150, 150 मार्क्स का। और टोटल टाइम हमें मिलता है 2 आवर 30 मिनट, यानी ढाई घंटे का, यानी 150 मिनट। यानी हमें हर क्वेश्चन को एक मिनट के अंदर ही सॉल्व करना होगा। हमें इस तरह प्रैक्टिस करना होगा कि exam हॉल में सारे क्वेश्चन एक ही मिनट में सॉल्व हो जाएं। अब यहाँ पर आता है ट्विस्ट। वो ट्विस्ट क्या है, अगर आप किसी जवाब को सही लिखते हैं तो आपको एक मार्क्स मिलेंगे। अगर आप किसी जवाब को गलत लिखते हैं तो 0.25 मार्क्स डिडक्ट कर दिए जाएंगे, यानी काट दिए जाएंगे। तो मेरे तुक्का मारने वाले भाइयों समझ जाओ, अच्छी से तैयारी करनी पड़ेगी, अगर यही 0.25 मार्क्स ले डूबेगा। तो अब कुछ देखते हैं इस exam के इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है exam के लिए। तो वो क्या है देखते हैं।
आई होप आपको ये इंस्ट्रक्शन पेज दिख रहा होगा। आप चाहे तो वीडियो पॉज करके इस इंस्ट्रक्शन को पढ़ सकते हैं। और इसमें से कुछ कुछ इंस्ट्रक्शन तो मैंने आपको पहले भी बता चुका है कि कितना मार्क्स का आएगा, कितना मार्क्स का नहीं, वो सारा यहाँ पे विवरण दिया हुआ है। कुछ जो इम्पोर्टेंट है वो मैं बता दे रहा हूँ। पहला है, जो भी आंसर शीट मिलेगा उसमें अपना रोल नंबर वगैरह सब लिख लेना है। दूसरा इम्पोर्टेंट है कि आपको कोई भी कैलकुलेटर, चीटर पेन वगैरह वगैरह नहीं ले जाना है, ये टोटली टोटली नॉट अलाउड है यहाँ पे। और तीसरा है कि आपको जो क्वेश्चन बुकलेट मिलेगा आंसर सहित वो वहाँ पे जमा कर दिए जाएंगे। चौथा बहुत ही इम्पोर्टेंट है, अगर आपका आंसर बुकलेट या फिर क्वेश्चन बुकलेट फटा हुआ है तो आपको एग्ज़ाम शुरुआत होने से पहले ही रिपोर्ट कर देना है वहाँ के इन्विजिलेटर को कि ये मेरा फटा चिटा है। अगर एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा तो फिर आपको नहीं सुनी जाएगी। तो यही थे कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण इंस्ट्रक्शन, आप चाहे तो पढ़ भी सकते हैं। तो चलिए आज इत-, इस वीडियो में इतना ही। अब इस वीडियो से हमें यह पता चलता है कि क्लास टेन के हमें सारा चीज़ मैथ, केमिस्ट्री और फिजिक्स पढ़ करके अच्छा से पढ़ लेना है अगर हमें इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करनी है तो। अब टेन क्लास को सारा पढ़ना है, उसके बाद अब प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करेंगे। इस वीडियो में आपको वो भी बता दूंगा, प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि इस वन मंथ में, जो कि अब ज़्यादा समय नहीं बचा एग्ज़ाम में, वन मंथ में हम किस तरह पढ़ाई करें, किस तरह तैयारी करें। नेक्स्ट वीडियो में मैं स्ट्रेटजी के बारे में आपके साथ शेयर करूंगा। तो भाइयों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बाय बाय दोस्तों, आज इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।